पुणेरी मिसल नासिक, कोल्हापुरी और खानदेशी मिसल से अलग होती है, क्योंकि आपको ये चार राज अगर पता होंगे ना तो आप परफेक्ट असल मराठमोळे पुणेरी चवीची मिसळ घर पे आसानी से बना सकते हैं। अब ये चार राज कौन से? तो इसमें पहला कि पुणेरी मिसल में यूज़ होने वाला मसाला अलग होता है, क्या है, कैसा है, कैसे बनाते हैं, सब आगे बताऊंगी। दूसरा, पुणेरी मिसल में जो तर्री या जो इसका रस्सा बनता है उसका टेस्ट भी बहुत ही माइल्ड से उसके फ्लेवर होते हैं, कैसे उसको इतना बैलेंस बनाया जाता है वो देखेंगे। इतनी परफेक्ट लाल रंग की तर्री लाने के लिए आपको क्या करना है वो आगे देखेंगे। और हमारा चौथा पॉइंट, पुणेरी मिसल को सर्व करने का तरीका भी अलग होता है, उसे भी देखेंगे। अब यहाँ पर आपको कुछ खड़े मसाले दिख रहे हैं, इसमें से ये जो तीन चीज़ें जिसमें साबुत धनिया, साबुत तिल और ये सूखा नारियल, ये तीनों चीज़ें एक एक टेबलस्पून है, ये मान के चलिए। और रही ये सारी बाकी चीज़ें, ये जस्ट हाफ टी स्पून, ठीक है। इसमें देखिए ये है जीरा, सौंफ, छोटा सा पीस मैंने दालचीनी का रखा है, खसखस या Poppy seeds कहते हैं इसे, ये भी हाफ टी स्पून, सात काले मिर्च के दाने, सात लौंग, तीन हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, ये Shah jeera है, ये वन फोर्थ टी स्पून ही लेना है, बस यही चीज़ थोड़ी सी कम है। जावित्री, आधी जावित्री, आधा चक्रफूल, और ये ना, ये बड़ी काम की चीज़ है, ये है पत्थर का फूल या Stone flower भी इसे कहते हैं या मराठी में दगड़ फूल कहते हैं। ये इसका स्वाद इतना बेहतर होता है ना कि इस मिसल में आपको ये महसूस ज़रूर होगा। एक तेज पत्ता और साथ साथ हम दो चुटकी जितना हींग का यूज़ करेंगे। इसमें से कोई भी चीज़ अगर आपके पास अभी नहीं है तो आप उसको स्किप कर सकते हो। अब यहाँ पैन के अंदर सूखा ही है, मतलब मैंने घी या तेल कुछ नहीं लिया। हम इसमें धनिया और पहले तिल को भून लेते हैं। मैंने कोकोनट भी डाल दिया था बट कोकोनट भुना नहीं जा रहा है, दोबारा मैंने इसे निकाल लिया। कोकोनट को सेपरेट भुनेंगे। सूखा सूखा ये तीन चीज़ें हमने भूनकर ले ली। अब डालेंगे एक टीस्पून जितना तेल। तेल का यूज़ यहाँ पे ज़्यादा नहीं करना है। और अभी अभी जो मैंने आपको खड़े मसाले बताए वो सारे आप इसमें यूज़ कर दो। तेज पत्ता को मैंने यहाँ पे तोड़कर डाल दिया है, साथ में ये जावित्री और दगड़ फूल भी आ गया। इसके बाद आप इसमें Shah jeera डाल दीजिए, फिर नॉर्मल वाला जीरा, सौंफ, खसखस भी हमने डाल दी है। इसके बाद ये है हींग, तो हींग यहाँ पे मैं दो चुटकी ले रही हूँ। अगर आपके पास पाउडर फॉर्म में हींग हो तो आपने उसे नहीं भी भुना, पूरा मसाला पीस जाने के बाद आप बाद में भी यूज़ कर रहे हो तो भी चलेगा। लीजिए एक मिनट के अंदर ये सारे मसाले भूनकर तैयार हैं। जब तक ये मसाले ठंडे हो रहे हैं, मिक्सी के जार में जो हमने सूखे मसाले भुने थे उन्हें पीस लेते हैं। देखिए ये पीस कर हो गया। सेम मिक्सी जार में जो मसाले हमने थोड़े से तेल के अंदर भुने वो भी हम पीस लेते हैं। यूजुअली ये जो बन रहा है, जो लोग इसको बिल्कुल बढ़िया से जानते हैं, हर साल बनाते हैं, वो तो अभी तक समझ गए होंगे कि हम आज बना रहे छोटी सी क्वांटिटी में Goda Masala. Goda Masala ये पुणेरी मिसळ की शान है, यही मसाला इसमें यूज़ किया जाता है और इस मिसल को काफ़ी अच्छा स्वाद देता है, खुशबू भी आती है और माइल्ड से इसके फ्लेवर होते हैं। ज़्यादा ही तेज़, मतलब बिल्कुल कोल्हापुरी मिसल की तरह तेज़ इसको नहीं बनाया जाता, तो ये मसाला इसमें यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मिसल का और एक मेन इंग्रेडिएंट होता है मिसळ।
यानी कि मराठी में कहूँ तो मटकी, हिंदी में कहूँ तो मोठ, अंकुरित मोठ। ओके, इसे तड़का लगाने के लिए प्रेशर कुकर के अंदर थोड़े से तेल में जीरा और आपको कटी हुई प्याज डालनी है। इसमें लहसुन अदरक आपको यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं, डालेंगे तो भी चलेगा, पर हाँ ज़रा सा karipatta आप ज़रूर डालिएगा। हल्दी मैंने डाल दी, प्याज जैसे ही सॉफ्ट हो जाए, हल्दी भी भून जाए, फिर इसमें आपने डाल देने हैं ये मोठ। इसे बस थोड़ा सा आप मिक्स कर लीजिए। नमक डाल देना है टेस्ट के हिसाब से, पानी डाल दीजिए, ये मोठ डूबे इतना, और प्रेशर कुकर बंद करके इसकी सिर्फ आपको एक ही विसल निकालनी है मीडियम फ्लेम के ऊपर। बहुत परफेक्टली ये कुक हो जाएगा। जब तक हमारा ये काम हो रहा है, ये जो आप रस्सा देख रहे हो ना, बहुत ही अच्छा लाल कलर का बना है। इसको कट भी बहुत अच्छा है, कट मतलब तर्री इसे कहा जाता है। तो मिसल का ये फ्लेवरफुल रस्सा बनाने के लिए एक ग्रेवी का बेस बनाना पड़ेगा और उसे ही बनाने के लिए पैन के अंदर हमने लिया है दो मीडियम साइज़ का प्याज लंबे टुकड़ों में कटा हुआ। इसे हमें थोड़ी देर के लिए भूनना है। अगर आप कट का कलर अच्छा डार्क रेड चाहते हैं तो प्याज को थोड़ा गहरे रंग पे भूनना, और अगर आपको थोड़ा सा ऑरेंज कलर चाहिए तो प्याज को आपको ज़्यादा ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है। अब जैसे ही हल्की सी प्याज भून जाने के बाद हम इसमें अदरक लहसुन डाल देंगे। लहसुन की कलियाँ थी आठ से दस और अदरक आधा इंच से थोड़ा सा ज़्यादा। टू टेबल स्पून जितना अब सूखा हुआ नारियल डाल रही हूँ। नारियल डालना यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नारियल से जो रस्सा बनेगा उसका फ्लेवर तो माइल्ड हो ही जाता है, साथ साथ ये जो कट आप देख रहे हो ये आने में बहुत ज़्यादा मदद मिलती है, इसलिए नारियल आप स्किप नहीं कर सकते। नारियल अब यहाँ पे हमने भून लिया है। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ का टमाटर, और टमाटर को भी थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक हम पका लेंगे। देखिए मैंने इसे कुछ इस तरीके से डार्क कलर पर भुना है। अगर आप ऐसे ही भुनेंगे एग्जैक्टली जैसा वीडियो में देख रहे हैं, कट का रंग रसे का रंग जैसा है ना वैसे ही आएगा। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो आप इसे पीस लिए। अब मैंने आपको शुरू के चार राज जो बताए उसमें मैंने आपको बताया कि मिसल को सर्व करने का तरीका अलग होता है। अलग इसलिए है क्योंकि इसमें यूज़ होता है आलू की सब्जी या बटाट्याची भाजी। बिल्कुल बेसिक वाली आलू की सब्जी। थोड़े से तेल के अंदर आप थोड़ा राई जीरा डाल दीजिए, karipatta डाल दीजिए, कटा हुआ लहसुन, थोड़ी सी हरी मिर्च, कटा हुआ प्याज, सबको थोड़ा सा हल्का पकने तक भून लीजिए। हींग मैंने इसमें यूज़ किया है, हल्दी और उबले हुए आलू इसमें ऐड कर देने। बस सबको अलट पलट कर दीजिए, नमक डालिए, धनिया पत्ता डालिए और आपकी सिंपल सी आलू की सब्ज़ी तैयार है, जो पुणेरी मिसल में ज़रूर इस्तेमाल होती है। इसके साथ और एक चीज़ बनती है जो कि है कांदे पोहे। अब सेम पैन के अंदर थोड़े से तेल में मैंने मूंगफली को पहले फ्राई कर लिया। मूंगफली इसमें ऑप्शनल है, आप नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। फिर इसमें डालना है राई, जीरा, karipatta. हाँ, पोहे बनाते टाइम आपको लहसुन का यूज़ नहीं करना। फिर डालेंगे हरी मिर्च, प्याज, सबको बढ़िया भून लेंगे। चाहे तो कुछ लोग इसमें हींग यूज़ करते, कुछ नहीं करते, आपकी चॉइस है। और ये डाल रही हूँ एक कटोरी जितना poha मैंने भीगने के लिए रखा था। देखिए बिल्कुल खिला खिला सा poha है, ये आप इसमें डाल दीजिए। अलट पलट करना है, नमक भी डालना है और ज़रा सी चीनी आप ज़रूर यूज़ करें।
और ये मैं डाल रही हूँ फ्रेश लेमन जूस, धनिया पत्ता भी डाल दिया है। सभी को साथ में मिक्स करके ये बढ़िया से कांदे पोहे बनकर तैयार हैं। अब यहाँ हम ये मोट चेक कर लेते हैं। एक विसल हो जाने के बाद ये देखिए ये बढ़िया हमारे पक चुके हैं, ऐसे ही पकने चाहिए। अब प्रेशर कुकर के अंदर ही हम इसका रस्सा बनाएंगे। अब मैं जानती हूँ सभी लोग बड़े हेल्थ कॉन्शियस हो गए, लेकिन मिसल जब बनाते हैं ना तो उसका कट आने के लिए थोड़ा तेल तो डालना पड़ेगा जी। तेल भी बिल्कुल हल्का सा गर्म है तभी आप इसमें लाल मिर्च का पाउडर, जितना तीखा आपको इसको बनाना है उस हिसाब से, लेकिन याद रखिए पुणेरी मिसल बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती। और हल्दी भी डाल दीजिए साथ में। फटाफट मिक्स करना है। और जो ये हमने मिक्सी में पीस लिया था जिसमें प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन और सूखा नारियल था, ये भी इसमें मिला दीजिए। ग्रेवी का बेस बनेगा। और ये देखिए कलर कितना बढ़िया आ रहा है इसको। और जैसे जैसे ये मसाला पकते जाएगा ना, इसका रंग और थोड़ा सा गहरा तो होगा, साथ साथ मसाला दानेदार भी होगा। यह पहचान है इसके कि मसाला पक चुका है। साइड में से आपको तेल छूटा हुआ भी नजर आएगा। और इस समय हम इसमें डालेंगे आज की हमारी recipe का स्टार इंग्रेडिएंट, जो कि है Goda Masala. जैसे कि मैंने आपको कहा कि अगर आपकी फैमिली में चार, चार से छः लोग हैं तो आप दो चम्मच जितना मसाला यहाँ पे यूज़ कर लो, और बाकी बचे जो दो तीन चम्मच मसाला है वो आप कभी भी बाद में यूज़ कर सकते हो। ये दो महीने तक ख़राब नहीं होने वाला। मसाला भी बढ़िया से मिक्स हो गया है। मसाला मिक्स करते ही क्या खुशबू आएगी ना फ्रेंड्स, मैं आपको शब्दों में नहीं बता सकती। आप ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मेरी पूरी पूरी गारंटी आपको पसंद आने वाली है। अब अलग से धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, कोई दूसरा गरम मसाला डालने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है। मसाले का बेस परफेक्ट तैयार है। इसमें डाल दीजिए जो हमने मोट पका के रखे हैं वो। रसा जो है थोड़ा पतला होता है, इसलिए आप इसमें पानी का यूज़ करेंगे। गुनगुना गर्म पानी या तो नॉर्मल पानी भी यूज़ किया तो भी चलेगा। ये एक चीज़ इसमें डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये भी आप कह सकते हैं कि ये भी बड़ी राज की बात है, क्योंकि ये मिसल खाने के बाद है ना कभी भी आपको डाइजेशन का प्रॉब्लम नहीं होता है। अक्सर मिसल तीखी होती है, उसमें तेल वगैरह ज़्यादा होता है, तो खाने से पहले कई लोग सोचते हैं कि हमें कोई तकलीफ़ तो नहीं होगी, बट ये चीज़ डालने के बाद आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी। क्या डाला हमने? बिल्कुल छोटा सा पीस गुड़ का था जिसको पानी में घोल लिया और गुड़ का पानी इसमें डाला जाता है, या आप सीधा गुड़ डाल दो, छोटा पीस डाल दो, मेल्ट हो जाएगा वो। और ये डालने से आपकी मिसल मीठी नहीं होगी, लेकिन सारे फ्लेवर्स बढ़िया से बैलेंस हो जाएंगे। मोट और पानी डालने के बाद हमने मोट पकाते टाइम भी थोड़ा नमक यूज़ किया था, तो अभी थोड़ा ध्यान से डालें। अब इस मोट को इस मसाले के अंदर आपको अगले पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम के ऊपर पकने देना है, जिससे कि सारे फ्लेवर्स बिल्कुल बढ़िया से इसमें बैलेंस हो जाए। धनिया पत्ता आप इसमें डाल दीजिए और ये हमारा मिसल का रसा बनके तैयार है। और ये देखिए इसको रंग और इसका कट भी कितना ज़्यादा शानदार आया है। अब बारी आती है इसकी प्लेटिंग की।
हमने बनाई थी ये आलू की सब्ज़ी। आपको फरसान इसमें यूज़ करना है जो हर तरीके की मिसल में यूज़ होता है। इसे सर्व करने के लिए पहले जाता है poha, इसके बाद ये उबले हुए आलू की सब्ज़ी। इनकी क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हो। फिर ये मैं फरसान डाल रही हूँ। याद रखें ज़्यादा बारीक फरसान ना लीजिएगा वरना वो बिल्कुल ही भीग जाएगा, क्योंकि हमारा रस्सा गर्म है, पतला है, फिर आपको मज़ा नहीं आएगा। हल्का क्रंच भी इसमें रहना चाहिए। ये मैंने डाल दिया यहाँ पे ये मोठ। इसके बाद ये हमारा रस्सा, और कुछ लोग इसके साथ है ना ऊपर से तर्री भी लेते हैं, जो इस रस्सा के ऊपर थी ये मैं थोड़ी सी डाल रही हूँ। वैसे मैं आपको हमेशा तो कभी कहती नहीं हूँ कि आपको कमेंट करना ही पड़ेगा, लेकिन इस बार ज़रूर बोलूँगी। जिसको भी ये देख के मुंह में पानी आ रहा है ना, वो याद से कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा कि आपको ये कैसा लग रहा है। लास्ट में आपको कटा हुआ प्याज और धनिया डालना है। लेमन इसके ऊपर डालकर पाव के साथ इसको खाया जाता है। क्या कहूँ मैं आपको, इतनी ज़्यादा बढ़िया डिश है। फिर पाव के साथ खाते खाते मिसल हमारी सूख जाती है, उसका जो कंसिस्टेंसी है उसको बैलेंस करने के लिए साथ में सर्व कर दिया जाता है ये रस्सा और कट, जो ग्रेजुअली आप मिसल के ऊपर डालते जाइए, पाव के साथ इसे खाते जाइए, आपका पेट भी भर जाएगा, मन भी खुश हो जाएगा। इतनी बढ़िया ये डिश है। तो आपको हमारी आज की recipe अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर करें। मैंने मेरी तरफ से पूरी कोशिश की है एक अच्छी सी recipe आपको बताने की, जिसका नाम है पुणेरी मिसळ। मिलते हैं नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए बाय बाय।